बोले लक्ष्मी माता की जै बोले गनपती भगवान की जै गनपती भप्पा मोरिया सत्य सनातन धर्म के मानने वाले सभी ज्याता भक्तों को केलाश पंडित का नमस्कार प्रिये भक्तों आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं दिपावली महत्सव में प्रमुख दिन दिपावली जिसे दिवाली, दीप अवली, दीप पंक्ती, धूम धाम ना जाने कितने नामों से पुकारा जाता है भारतवर्ष के अंदर दिपावली का तिवहार कार्तिक मास के कष्ण पक्ष की अमावस्या को ना केवल भारतवर्ष में बलकि पूरे विश्म में जहां जहां हिंदू समुदाय के लोग रहते हैं सत्य सनातन धर्म को मानने वाले लोग रहते हैं पूरे हरुष और लास के साथ पवित्ता के साथ मनया जाता है भारतवर्ष में इस दिन घरों, दुकानों और व्यापारी संस्थानों को विबिन परकार से सजाया जाता है चारो और दीप मालाएं, बिजली की जहालनें आदी लगा कर रोश्णी की जाती हैं इसी दिन व्यापारी वर्ग अपने बही खातों का पूजन करते हैं या नए खाते बनाते हैं महालक्ष्मी जी इसी दिन समुंद्र बंथन के समय ख्षीर सागर से प्रकट हुई थी इसी दिन भगवान श्री राम चंदर जी ने रावन पर विजय पाकर भगवती सीता, लक्ष्मन जी और सहयोगियों के साथ अयुध्या में प्रिवेश किया था इसी दिन महाराज विक्रमादित ने सिंगहासन पर बैठ कर विक्रम सम्वत की घोशना की थी और भगवान वामन ने इसी दिन राजा बली को पाता लोग का राजा बनाया था इनी सब कार्णों से इस दिन पूरे भारत वर्ष में भारी उत्सव मनाया जाता है सभी लोग महालक्षमी जी गनेश जी श्री राम सीता जी सहित अन्य देवी देवताओं की पूजा करके सुख सम्रध्धी की कामना करते हैं बोले लक्षमी माता की जै बोले गनेश जी महराज की जै तो प्रिय भक्तो आईए आपको बताते हैं कि श्री महालक्षमी जी का पूजन किस प्रकार करना चाहिए किस विधी से करना चाहिए पूजन सामगरी, केसर, रोली, चावल, पान, धूब, दूद, खील, बताशे, सिंदूर, मेवा, मिठाई, दही, गंगाजल, सुपारी, एक जलका लोटा, अगरबत्ती, रूई, घी का दीपक, कलावा, दिया सलाई और एक नारियल ये सभी आपको एकत्र करके पूजन की सामगरी तयार करनी चाहिए, विधी क्या है, एक थाल में या भूमी शुद्ध करके नव ग्रह बनाएं, रुपिया, सोना, चांदी, श्री लक्ष्मी जी, श्री गनेश जी, वैसरस्वती जी, श्री महेश, आदी, देवी, जातु की मूर्ती हो, तो उसको साक्षात रूप मानकर, पहले दूद से, फिर दही से, फिर गंगा जल से इसनान कराके, वस्तर से साफ करके, इस्थान दे, और इसनान कराए, दूद, दही वे गंगा जल में, चीनी बताशे डालकर, पूजन के बाद, सब को उसका चर्णा म गी का दीपक जलाकर, पूजन आरंब करें, और सद्धा के साथ बोलें, बोलिये गंपती महराजे की जै, बोलिये माता लक्षमी की जै, तो आईए भक्तो, अब हम आपको सुनाते हैं, लक्षमी जी की कहानी, कौन सी कथा इस दिन माता और बहनों को सुननी चाहिए, वो हम स बोली लक्षमी माता की जै, एक साहुकार के बेटी थी, वह प्रती दिन पीपल सीचने जाती थी, पीपल में से लक्षमी जी निकलती और चली जाती, एक दिन लक्षमी जी ने साहुकार की बेटी से कहा, कि तु मेरी सहली बन जा, तब लड़की ने कहा, कि मैं अपने पिता पिताजी से पूछ कर कल बताऊंगी, घर जाकर पिताजी को सारी बात कह दी, तो पिताजी बोले बेटे वो तो लक्षमी है, अपने को क्या चाहिए, बन जा, दूसरे दिन वह लड़की फिर गई, जब लक्षमी जी निकल कर आई, और कहा सहेली बन जा, तो लड़की ने कहा, बन जाऊंगी और दोनों सहली बन गई लक्षमी जी ने उसको खाने का न्योता दे दिया घर आकर लड़की ने अपने पिता से कहा कि मेरी सहली ने मुझे खाने का न्योता दिया है तब पिता जी ने कहा कि सहली के जीमने पर घर समाल कर जाई हो जब लक्षमी जी के हाँ जीम ने गई तो लक्षमी जी ने उसे शाल दुशाला ओढ़ाने के लिए दिया रुपिय परखने के लिए दिये सोने की चोकी सोने की थाली में 36 प्रकार का भोजन करा दिया जीम कर जब वे जाने लगी तो लक्षमी जी ने पल्ला पकड़ लिया और कहा कि मैं भी तेरे घर जीम ने आऊंगी उसने कहा आजईयो घर जाकर चुपचा बैठ गई तब पिता ने पूछा कि बेटी सहेली के यहां जीम कर आईये खाना खाकर आगई तो भी उदाश क्यों बैठी है तो उसने कहा पिता जी मेरे को लक्षमी जी ने इतना दिया अनेक प्रकार के भुजन कराए परन्तु मैं कैसे जिमाऊंगी उन्हें उन्हें कैसे बुलाऊंगी अपने घर में तो कुछ भी नहीं है फिर पिता ने कहा कि बेटा जैसा होगा वैसा जिमा देंगे इसमें तो चिंता क्यों करती है तो गोबर मिट्टी से चोका दे कर सफाई कर ले चार मुखवाला दिया जला कर लक्षमी जी का नाम लेकर रसोई में बैठ जाई हो लड़की सफाई करके लड़ू लेकर बैठ गई उसी समय करानी नहा रही थी उसका नोलखा हार चील उठा कर ले आई और उसका लड़ू ले गई वे नो लखा हार डाल गई बाद में हार को तोड़ कर बाजार में गई और सामान लाने लगी तो सुनार ने पूछा कि क्या चाहिए इस हार के बदले तुम्हें क्या चाहिए तब उसने कहा कि सोने की चोकी सोने का थाल दुशाला दे सकते हैं तो दे दीजिए बहुरें दे और सारी सामगरी दे चत्यस प्रकार का भोजन हो जाए इतना समान दे सुनार ने वो सब चीज़ें से दे दी सारी चीज़े लाकर बहुत तयारी करी और रसोई बनाई तब गनेश जी ने कहा कि लक्षमी जी को बुलाओ आगे आगे गनेश जी और पीछे पीछे लक्षमी जी उसने फिर चोकी डाल दी और कहा सहेली चोकी पर बैठ जा जब लक्षमी जी ने कहा सहेली चोकी पर तो राजा रानी भी नहीं बैठे कोई भी नहीं बैठा, तो उसने कहा कि मेरे यहां तो बैठना पड़ेगा, मेरे माता पिता, भाई बतीजे, मेरे पोते बहुए, क्या सोचेंगी, पड़ोसन क्या सोचेंगी, लक्षमी जी की सहेली बननी थी, 28 पीडियों तक यहीं पर रहना पड़ेगा, फिर लक्षमी जी चोकी पर बैठ गई, तो उसने बहुत खातिर की, जैसे लक्षमी जी ने की, वैसे ही उसने भी की, लक्षमी जी उस पर बहुत प्रसंद हुई, और घर में खूब रुपिया धन लक्षमी हो गई, साहुकार की बेटी ने कहा, कि मैं अभी आ रही हूँ, तुम यहीं बैठे रहना, और वे चली गई, लक्षमी जी गई नहीं, और चोकी पर बैठी रही, उसको बहुत सा धन दोलत दिया, हे लक्षमी माता, जैसे तुमने साहुकार की बेटी को दिया, वैसा सब को देना, कहते को, सुनते को, हुंकारा भरते, अपने सारे परिवार को, पीहर में देन सस्राल में देना, बेटे पोते को देना, हे लक्षमी माता, सभी के दुख दूर करना, दरिदवता दूर करना, और सब की मनो काम ना पूर्ण करना. बोलिये लक्ष्मी माता की जै बोलिये गनेजी महराज की जै तो भक्तो दिपावली के दूसरे दिन सब लोग भोख खाओ औरतें अपनी सासुजी और नरंद के पैर छूकर रुपिये देती जाएं और साथ में लड्डू दें और अपनी सवी प्रकार की मनोकामनाएं पूर् तो प्रिये भक्तो इस प्रकार यहां पर दिपावली की कथा समाप्त होती है सनेहें और सद्धा के साथ बोलेगा बोलिये माता लक्ष्मी की जै बोले गनेजी महराज की जै गनपती बाप्पा मोरिया